Hello everyone, how are you all? Welcome to my YouTube channel Edusquadz. आज हम बात करेंगे कोचिंग मार्केटिंग के बारे में, और कोचिंग मार्केटिंग में इस बार हम लोग डिजिटल मार्केटिंग की बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे offline Coaching की offlinemarketing के बारे में। ये कैसे पॉसिबल होता है, कैसे आप बजट फ्रेंडली तरीके से ये मार्केटिंग कर सकते हैं। मैंने अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे जितना भी समझा, जितना भी सीखा, आज पूरा का पूरा इस वीडियो में आपको मैं डाल दूंगा। ये वीडियो इसलिए बना रहा हूं कि छोटे कोचिंग, स्पेशली छोटे कोचिंग, एवरेज कोचिंग कैसे अपने पैर जमा सकते हैं बड़े प्लेयर्स के सामने। जैसे आज की डेट में अगर हम बात करें, हर बड़ा प्लेयर हर बड़ी सिटी, हर अच्छी सिटी में अवेलेबल है। तो स्टेप बाय स्टेप चलते हैं और रूट में बात करेंगे। सबसे पहले देखिए, सबसे पहला तरीका क्या होगा, न्यूज़पेपर, है ना, न्यूज़पेपर। अब आप बोलोगे इसमें नया क्या बता रहा है भाई, मैं बोलूंगा कि भाई साहब न्यूज़पेपर पर मत जाओ, इसका अल्टरनेटिव बताता हूं। इसका अल्टरनेटिव क्या होगा, तो आपने देखा है कि जब न्यूज़पेपर सुबह सुबह पांच बजे बंटता है तो वहां पर एजेंसीज ऐसे बंडल ऑफ न्यूज़पेपर लेकर अपने ऑल अदर डिस्ट्रीब्यूटर्स और अपने जितने भी इंप्लॉइज होते हैं उनको देते हैं और ये घर घर जाकर बांटते हैं। आपको क्या करना है, आपको अपना पेम्पलेट, अपना पेम्पलेट इस बंदे से बोलते हुए हर पेपर के अंदर रखवाना है। आप मान के चलना, आप अगर पचास हजार रुपए का कोई एक आर्टिकल देते हो तो ये काम आपका मात्र बीस हजार रुपए में हो जाएगा। और एज कंपेयर टू आर्टिकल ये पेम्पलेट इस पेपर के अंदर उठ के आएगा, रेवेन्यू जनरेट होने की संभावना, उसे व्यू करने की संभावना ज्यादा हो जाएगी। ये तरीका है। अगले तरीके पे चलता हूं, बस यही तरीका बता रहा हूं आपको मैं कि कैसे बड़े महंगे को सस्ते में कन्वर्ट कर पाओगे। दूसरा, आपने देखा होगा बड़ी-बड़ी होर्डिंग्स हर चौराहे पे, आपको ये भी नहीं करना है। इसका अल्टरनेटिव क्या होगा, तो इसके दो अल्टरनेटिव होंगे। पहला अल्टरनेटिव जो है आपकी wall painting as compare to hoarding, ये बहुत सस्ती होती है। वॉल पेंटिंग, बड़ी-बड़ी वॉल, बड़े-बड़े बिल्डिंग्स के बड़े-बड़े बंगलों में आप जाके बात कर सकते हो। इसके लोग स्पेसिफिकली डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं, इसके भी कोई डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं जो पेंटिंग का कॉन्ट्रैक्ट लेके डायरेक्टली वॉल पेंटिंग करते हैं आपके कोचिंग के नाम की। नगर निगम से थोड़ा बच के रहना, रेस्ट ये स्ट्रेटजी बहुत सस्ती है, पैसे वाइज बहुत सस्ती है एज कंपेयर टू दिस। भाई साहब आप किसी अच्छे चौराहे पे बड़ा होर्डिंग लगा ही नहीं सकते हो, इतना महंगा है, लाख लाख रुपए महीना, तीन तीन लाख रुपए महीना। ये दस हजार रुपए में साल भर दे देगी आपको। दस हजार में पूरे ईयरली पैकेज है दस हजार का। अल्टरनेटिव ऑफ होर्डिंग, ये करना है आपको, थोड़ा पैसा खर्च करना है मार्केटिंग में। मार्केटिंग और ब्रांडिंग नहीं करोगे तो आपका बिजनेस ग्रो नहीं करेगा, ठीक है। दूसरा तरीका हो गया। तीसरे तरीके पे बात करते हैं। तीसरा तरीका मेरा अपना फेवरेट तरीका है। यूजुअली क्या देखा गया है, जब भी आप देखोगे किसी बड़े प्लेयर की बिल्डिंग बनती है तो पूरी तरीके से ब्रांडिंग होती है। पर जब भी हम छोटे कोचिंग की बात करें तो छोटा कोचिंग हमेशा क्या गलती करता है, सिर्फ अपना नाम यहां पर लिखवाता है, रेस्ट कुछ नहीं। आपको क्या करना है, आपके काउंसलिंग रूम से शुरुआत करते हुए आपकी बाहर की जो बिल्डिंग है यहां पर आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना है। आपको दिखाने आपके पांच रिजल्ट है, पांच रिजल्ट दिखाओ। आपकी आपको दिखाना है, फैकल्टी दिखानी है आपको, आपकी फैकल्टी पूरी प्रॉपरली दिखाओ, आपके इंफ्रास्ट्रक्चर को दिखाओ। और इससे बेस्ट एक और तरीका है, बत्तीस इंच की टीवी या पचपन इंच की टीवी अपने प्रीमाइसेस में लगा के रखो और वहां पर क्लासरूम के वीडियो चलाओ और अलग-अलग वीडियो चलाओ। ये बहुत कॉस्टिंग नहीं होती। पचपन इंच की टीवी, एमआई की टीवी या किसी नॉर्मल टीवी आप लोगे, आपको आराम से चालीस से पचास हजार के बीच में मिल जाती है। एक टाइम का इन्वेस्टमेंट है, अलग-अलग तरीके से एड्स लगते हैं, बहुत इंपैक्ट होता है। क्योंकि जब भी कोई स्टूडेंट आता है ना, स्टूडेंट आपके कोचिंग में एंटर करता है तो सबसे पहले वो आपके इंफ्रास्ट्रक्चर को देखता है। आपकी कोचिंग अगर सड़क के बाहर है और उसका फ्रंट व्यू जहां हर यूजर को दिखेगा तो ये अपने आप में बहुत अच्छा वर्क करेगा। इसलिए इस तरीके को बहुत अच्छे से अपनी कोचिंग के प्रीमाइसेस को, स्पेशली काउंसलिंग सेक्शन फ्रंट बहुत अच्छे से प्रॉपर तरीके से ब्रांड कर कर प्रमोट करिएगा, ठीक है। तीन तरीके हो गए। चौथे तरीके की बात करूं तो चौथा तरीका है आपका बहुत ही सिस्टमेटिक। आपने बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं आपके पास में, अगर पचास स्टूडेंट हैं, सोच के देखो ये पचास स्टूडेंट्स आपकी टी शर्ट पहन के, टी शर्ट पहन के पूरे मार्केट में घूमेंगे, आपका बैग लेके पूरे मार्केट में घूमेंगे, तो क्या इंपैक्ट होगा? बहुत पॉजिटिव इंपैक्ट होगा। बहुत ज्यादा कॉस्टिंग नहीं जाती है, बट हाँ आपको कुछ गाइडलाइन सेट करनी पड़ेगी, कंपल्सन करना पड़ेगा स्टूडेंट्स को कि भैया कंपलसरी है टी शर्ट पहनना। स्टूडेंट को बताना पड़ेगा कि आपको ये टी शर्ट, ये बैग को यूज करना ही करना है। इतना इंपैक्टिव तरीके से आपकी ऑटोमेटिकली मार्केटिंग होगी। ये तो रहे खर्चे वाले तरीके। अब दूसरा तरीका मैं आपको बताता हूं। देखिए, आपने देखा होगा ना, ये पेड़ है, ये पेड़ है, क्या ये पेड़ सिर्फ इसी वजह से खड़ा है कि ये इसका इतना बड़ा स्ट्रक्चर है? नहीं, इसके नीचे इसकी जड़ें हैं जो इसको रूट है, जो मजबूत बनाती है इस पेड़ को, तभी जाके अच्छे अच्छे फल लगते हैं। आपको रूट पे काम करना है। रूट पे काम करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको? तो रूट पे काम करने के लिए आपको कुछ अलग करना पड़ेगा जो बड़े प्लेयर कर ही नहीं पाते हैं, बिल्कुल नहीं कर पाते। बड़े प्लेयर कैसे? पीडब्ल्यू आपके यहाँ पे आ गया है, बड़े प्लेयर अनअकैडमी आपके यहाँ, बायजूस आपके यहाँ पर आ गया, ये सब अलग-अलग तरीके की मार्केटिंग कर करके आग लगाएंगे। पर मैं जो तरीका बता रहा हूं ये कर ही नहीं पाएंगे क्योंकि इनके पास में वैसे लोग ही नहीं है। मैं बताता हूं, ये एरिया है आपका, ये बात करते हैं हम इंदौर की बात कर रहे हैं, है ना, हम इंदौर में हैं, आपका कोचिंग यहां पर है 5 से 10 किलोमीटर की रेडियस के अंदर जितने स्कूल्स आते हैं उन स्कूल्स में कैसे भी करके जाकर सेमिनार दो। सपोज आप नीट की कोचिंग कराते हो तो बच्चों को नीट से रिलेटेड करियर गाइडेंस दो, ये कैसे पॉसिबल होगा? डायरेक्ट कोचिंग को एंट्री देते ही नहीं है स्कूल, बट जो स्कॉलरशिप टेस्ट होते हैं, क्विज कंपटीशन होते हैं, न्यूज वाले होते हैं, इसके थ्रू किसी मीडियोकर के थ्रू आप जाकर मार्केटिंग कर सकते हैं। मार्केटिंग करने का मतलब वहां जाकर वैल्यू करना। समझ में आ रहा है आपको कि वहां जाकर आपको सेमिनार करके बच्चों को बताना पड़ेगा कि डॉक्टर कैसे बना जाए, कलेक्टर कैसे बनाया जाए, ये सब। और इससे बहुत बड़ा इंपैक्ट होता है क्योंकि आप खुद अच्छे से जानिए कि जब कोई बच्चा डॉक्टर बनने का सपना देखता है और डिसीजन लेता है तो क्या ये डिसीजन एक दिन का होता है? नहीं, ये डिसीजन लंबा बहुत टाइम पहले ले लिया जाता है बच्चों के द्वारा। बस ये डिसीजन को किसी बच्चे को डॉक्टर बनाने की अगर आपने आग आपने लगाई है तो बच्चा आपके पास ही आएगा, फिर कोई भी अलग बात हो जाती है। तो बड़े प्लेयर ये क्यों नहीं कर पाएंगे? क्योंकि देखिए बड़े प्लेयर का कोई एक बड़ा फेस, जिसमें मेहनत लगती है, ये बहुत मेहनत वाला काम है, जाके कांटेक्ट करना करना बड़े प्लेयर के लिए मुश्किल होता है, ग्राउंड रियलिटी के बेसिस पे बड़ा मुश्किल है, है ना। अब आगे बढ़ते हैं, एक और फाइनेंस तरीका मैं आपको बताता हूं। ये जो तरीका है बड़ा सेंसिबल तरीका है। यूजुअली हम मार्केटिंग और ब्रांडिंग करते हैं कुछ इंपैक्ट क्रिएट करने के लिए, और ये इंपैक्ट बच्चों के माइंड में या पेरेंट्स के माइंड में, लोगों के माइंड में बना रहे अबाउट your coaching, ये कैसे पॉसिबल होगा तो मैं आपको बताता हूं। यूजुअली क्या होता है, जैसे आपने अक्सर देखा होगा, जैसे गेट एग्जाम या फिर नीट एग्जाम, जो भी एग्जाम का होती है उसके एग्जाम हॉल के बाहर पेम्पलेट बटना स्टार्ट हो जाते हैं, ब्रोशर बटना स्टार्ट हो जाते हैं। आपको ये सब नहीं करना है, वेस्ट ऑफ मनी। आपको क्या करना है, जैसे सपोज अगर कोई यूपीएससी की एग्जाम है, यूपीएससी कोचिंग को आप कैटर करते हैं, तो आपको यहां पर यूपीएससी का ऐसी इंपॉर्टेंट, जैसे मैप आप दे सकते हो स्टूडेंट्स को, एक मैप गिफ्ट करो, या कोई ऐसी करंट अफेयर सीरीज की कोई बुकलेट गिफ्ट करो, ऐसे कुछ करियर गाइडेंस से रिलेटेड चीजें गिफ्ट करो।
बच्चों को दो, तो वो और उसके अंदर अपनी पूरी मार्केटिंग करो। आप प्रॉपर से इसकी मार्केटिंग करो, वहां पर अपना नंबर दो, अपना ईमेल एड्रेस दो, अपनी वेबसाइट दो, अपने टॉपर्स के बारे में बताओ, ये सारी इंफॉर्मेशन दो और उसी के साथ साथ बच्चे को एक ऐसा कंटेंट उसके हाथ में रखो कि वो उसको फेंके नहीं। हम स्टूडेंट्स बड़े साइकोलॉजिकल इंपैक्टेड होते हैं कि भैया मैंने मैप फेंका, मैंने सिलेबस फेंका, मैंने अगर कुछ करंट अफेयर की सीरीज फेंकी, हम यूजुअली बुक नहीं फेंकते, पेम्पलेट को हम बहुत इजीली फेंक देते, पर इस तरीके के वैल्यूएबल कंटेंट को हम कभी नहीं फेंकते, कोई स्टूडेंट नहीं फेंकता। और वो स्टूडेंट सीधे इसे लेकर जाता है अपने घर के अंदर, और जब जब वो उसके घर में होगा, आपकी ब्रांड का प्रेजेंटेशन उसके घर में होगा, तो उसके घर तक, एक ग्राउंड से घर तक का सफर आप इस तरीके से तैयार कर सकते हैं। आशा करता हूं ये तरीके आप अगर चार तरीके भी इंप्लीमेंट कर लोगे ना, सेटल्ड हो जाएगी कसम से, कोचिंग चलेगा। रूट पे, ग्राउंड लेवल पे काम करना बहुत जरूरी है। और हाँ, जो लोग कहते हैं ना कि offlinemarketing और डिजिटल मार्केटिंग में दोनों बेहतर कौन है, दोनों अपनी जगह पर है। offlinemarketing भी उतनी ही जरूरी है जितनी मार्केटिंग डिजिटल की है। तो आपको क्या करना है, अगर आपको डिजिटल मार्केटिंग करना है तो हमने बहुत मेहनत करी है इस पे। आप इस पूरे वीडियो को देखने के बाद यहां तक आए, मतलब आप अपने काम को लेके बड़े सीरियस है। ये offlinemarketing में अगर आप पांच लाख रुपए खर्च करोगे ओवरऑल, तो मैं आपको बताऊं इस पांच लाख का बजट आधा करके इसको ढाई लाख कर दो, ढाई लाख डिजिटल मार्केटिंग के लिए डाल दो, और मैं आपको बताता हूं कि मैं आपके साथ खड़ा हूं उसके लिए। आप हमारी डिजिटल मार्केटिंग सर्विस, पूरे वीडियो में आपको बार-बार एक नंबर आ रहा होगा, उस नंबर पे कॉल करिएगा, हमारी डिजिटल मार्केटिंग सर्विस आप ले सकते हैं। हम और भी बेस्ट तरीके से आपके offline coaching की मार्केटिंग कर आपको हजारों बच्चे बड़ा रेवेन्यू दिला सकते हैं। आशा करता हूं ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much for watching.